भारत सरकार के साथ जुड़ के काम करने का मौका अगर मिले तो ज़रूर कीजिए, खास करके इंडियन पोस्ट ऑफिस। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडियन पोस्ट ऑफिस का फ्रेंचाइजी लेके आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं। वीडियो में आगे जाने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में सर्विसेज बताऊंगा कि कौन कौन सा सर्विसेज देकर आपको अर्निंग करनी है। 90% वीडियो में आपको यही चीज़ लोगों ने स्किप किया हुआ है। मैंने भी पहले इसी से रिलेटेड वीडियो बनाया था, लेकिन बहुत डिटेल में मैं भी सर्विसेज के बारे में नहीं बता पाया था। इस वीडियो में मैंने उसी चीज़ को कवर अप किया, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कि सर्विस वाले पोर्शन को फोकस करना है। सो सर्विसेज पूरा डिटेल में मैंने बताया। आप में से कई लोगों को लगता होगा कि अभी के डेट में पोस्ट ऑफिस का क्या रोल रह गया, पता नहीं कौन स्टाम्प लेता होगा। आपको यही लग रहा हो ना? अगर आपको ये लग रहा है तो अभी आप सर्विसेज का लिस्ट देखिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये क्यों आपको नहीं लगना चाहिए। पोस्ट ऑफिस फ्रेंचाइजी लेने के बाद क्या-क्या सर्विसेज आपको प्रोवाइड करना है या क्या-क्या सर्विस आप प्रोवाइड कर सकते हैं, इस चीज़ को मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि 90% वीडियो में यही चीज़ लोग बताते नहीं हैं और आप लोग कंफ्यूज होते हैं कि क्या हमें करना है क्या नहीं करना है, पता ही नहीं चलता। देखिए, पहले ही सरकार ने लिख दिया हुआ है कि जो भी आप फ्रेंचाइजी लेंगे वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑन काउंटर सर्विसेज ही आप प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि डिलीवरी का सर्विसेज आप नहीं दे सकते हैं। जो भी पोस्ट ऑफिस का डिलीवरी का सर्विसेज है वो डिपार्टमेंट देखेगा, तो आपको ऑन काउंटर में कौन कौन सा सर्विस देना है वो समझते हैं। सबसे पहला हो गया sale of stamps and stationery. Stamps आपको बेचने होंगे, यानी कि टिकट। दूसरा इसमें आ गया बुकिंग करना रहेगा आपको। क्या बुकिंग करना रहेगा? तो सबसे पहले पार्सल, पार्सल बुकिंग कर सकते हैं आप, स्पीड पोस्ट बुकिंग कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, ये काइंड ऑफ ये वन ऑफ द बेस्ट काम आपके लिए रहेगा। कारण है कि ज़्यादातर लोग कुरियर का फ्रेंचाइजी इसी काम के लिए लेते हैं और आपके पास तो ऑलरेडी ये ऑप्शन दे रहा है स्पीड पोस्ट का, पार्सल का, यही काम पे तो सबसे ज़्यादा कमाई है, इससे ज़्यादा कमाई और किसी में है भी तो नहीं, सबसे ज़्यादा इसी में कमाई है। इसके अलावा आप स्पीड पोस्ट पार्सल कर सकते हैं, मनी ऑर्डर्स कर सकते हैं। गांव में अगर आप ओपन करेंगे तो मनी ऑर्डर अभी भी होता है। इसके अलावा आप इसमें ई पोस्ट वगैरह भी कर सकते हैं। Bulk booking of registered speed post आप कर सकते हैं, जैसे जो भी आपका स्पीड पोस्ट हो गया या आपका पार्सल हो गया, आप बल्क में भी आप ले सकते हैं। एक दो छुटपुट तो ले ही सकते हैं, लेकिन अगर कोई आपका लोकल में कोई पर्सन है जो धंधा कर रहा है ई कॉमर्स का, अगर उसको भी भेजना है स्पीड पोस्ट के थ्रू, तो उससे भी आप टाई अप कर सकते हैं। यहीं पे आपको दिमाग लगाना है धंधा करने के लिए। कई बार लगता है कि पोस्ट ऑफिस में क्या कमाई होगा, कमाई है, कमाई तो है, लेकिन आपको इस वे में आपको कमाना होगा। पीएलआई एजेंट के तौर पे भी आप इसमें काम कर सकते हैं, जो कि डायरेक्ट एजेंट के तौर पे आप इसमें काम करेंगे। दूसरा हो गया मार्केटिंग प्रोडक्ट ऑफ डिपार्टमेंट, जो भी आ, सरकार का प्रोडक्ट हो गया उसकी आप मार्केटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट हो गया इसमें जो भी रिटेल का रेवेन्यू स्टाम्प होता है वो आप बेच सकते हैं, और सीआरएफ स्टाम्प भी आप बेच सकते हैं, जैसे बिल टैक्स फाइन कलेक्शन हो गया, payment services of the department हो गया, ये सारा चीज़ आप सेल कर सकते हैं। बेसिक यही सर्विसेज है। इसके अलावा जो सरकार के कुछ कुछ सर्विसेज हैं बेसिक, जैसे ई गवर्नेंस से रिलेटेड हो गया, सिटीजन सेंटरिंग सर्विसेज हो गया, वो सब आप प्रोवाइड कर सकते हैं। मुझे तो पोस्ट ऑफिस वाले में सबसे परफेक्ट काम लगा इस वाले में। स्टाम्प तो खैर बिकेगा ही बिकेगा आपका, लेकिन सबसे ज़्यादा बिकेगा इसमें पार्सल और स्पीड पोस्ट, चूँकि ये आज भी रेलेवेंट है। अभी की डेट में भी नॉर्मल अगर आप कुरियर से भेज रहे हैं तो उसका दाम ज़्यादा लगता है। हर आदमी चाहता है पोस्ट ऑफिस से भेजे। प्रॉब्लम क्या है कि पोस्ट ऑफिस अब आसपास में रह ही नहीं गया है, इसीलिए लोग भेज नहीं पाते हैं। तो आप तो पोस्ट ऑफिस का काम कहीं भी शुरू कर दीजिएगा, आपका ये चल निकलेगा। कारण है कि इसका डिमांड हाई है, बस इसकी अवेलेबिलिटी अभी की डेट में कम हो गई है। अब लोग पोस्ट ऑफिस जाना नहीं चाहते, तो इसीलिए लोगों को अब इसके बारे में कोई खास लेना देना भी नहीं है। लेकिन अगर आपने अच्छे लोकेशन पर आपने ओपन किया तो आप पोस्ट ऑफिस में अच्छा काम आप कर पाएंगे। बात करते हैं बिज़नेस की। अगर आप इंडियन पोस्ट ऑफिस का फ्रेंचाइजी लेने के लिए जा रहे हैं तो किस तरीके का लोकेशन आपको देखना चाहिए। देखिए, जो भी सर्विसेज मैंने बता दिया उस सर्विसेज के अकॉर्डिंग तो कहीं भी आप करेंगे तो चल जाएगा। हाँ, ये और बात है कि शहर में स्टाम्पिंग का कम डिमांड आता है, लेकिन स्पीड पोस्ट पार्सल का डिमांड तो शहर में भी बहुत ज़्यादा है। गांव में अगर आप हैं तो वहाँ तो कर ही सकते हैं। अगर आप में से कुछ लोग वैसे नॉर्थ ईस्ट के होंगे या वैसे जगह से हैं जहाँ पर पोस्ट ऑफिस की सुविधा ही नहीं है, जहाँ पर एक आदमी कुरियर भेजने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है, तो आप जैसे लोगों के लिए ये फ्रेंचाइजी और भी बेस्ट हो जाता है। क्योंकि ये आप चाहें तो साइड करियर भी बना सकते हैं। एक महीने में बीस से पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार रुपये का आपका अर्निंग हो सकता है। डिपेंड कर रहेगा कि कितना ज़्यादा आपको ऑर्डर मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि कितना इसके लिए एरिया चाहिए होगा। तो एरिया ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, दस बाई दस का एक कमरा से भी आप शुरू कर सकते हैं, क्योंकि उसमें सिर्फ और सिर्फ एक बोर्ड लगेगा और बाद बाकी जो गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा स्टाम्प वगैरह वो सारी चीज़ें आपको रहेंगी। आपको सरकार की तरफ से प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोवाइड कराया जाएगा। तो 10 बाई 10 का एरिया मोर देन इनफ है। इन्वेस्टमेंट की बात करें कितना इसमें इन्वेस्टमेंट लगेगा, तो देखिए भारत सरकार का जो अपना फ्रेंचाइजी फ़ी है वो पाँच हज़ार रुपये ही है। फाइव थाउजेंड में आपको फ्रेंचाइजी दे रही है। लेकिन अगर आपके पास खुद का स्पेस है तो कुछ भी नहीं एक्स्ट्रा कॉस्टिंग लगेगा। तो आप वैसा ही जगह देखिए जहां पर आपको रेंट नहीं लगे, या नहीं तो वैसा जगह देखिए जहां पे रेंट भी अगर लग रहा है तो दो चार पाँच हज़ार रुपये का ही रेंट लग रहा है। ज़्यादा महंगा जगह पे अगर आप लेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, मैं आपको लिख के बता रहा हूँ। आप वैसा जगह पे चुनिए जहाँ पे आपको रेंटल कम लगे, ताकि अगर इनकम कम भी हो रहा है तो आप एक हद तक मैनेज कर पाएंगे। बात कर लेते हैं कि एज अ फ्रेंचाइजी के तौर पे आप कितना कमाएंगे, उसको ज़रा समझिए। सबसे पहला जो कमाई होगा आपका वो है पोस्ट आर्टिकल बुक। अगर कोई भी आप आर्टिकल बुक कर रहे हैं तो दो रुपया पर रजिस्टर्ड पोस्ट आर्टिकल बुक पर मिलेगा। दूसरा हो गया दो रुपये पर स्पीड पोस्ट आर्टिकल पर आप मिलेगा आपको, और साढ़े तीन रुपया पर मनी ऑर्डर पे मिलेगा, और बीस परसेंट एक्स्ट्रा कमीशन मिलेगा थाउजेंड या ज़्यादा स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट या दोनों आप बुकिंग करते हैं तो पाँच परसेंट कमीशन मिलेगा पोस्टल स्टाम्प पर, मनी ऑर्डर पर और अदर काइंड ऑफ स्टेशनरी पर। अब मनी ऑर्डर कोई सौ दो सौ का तो करता नहीं है, कोई भी मनी ऑर्डर करेगा तो कितने का करेगा, मिनिमम दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, बीस हज़ार, इस लेवल का लोग मनी ऑर्डर करता है। तो वहाँ पे आपको पाँच परसेंट का सीधा सीधी कमीशन देने वाली है गवर्नमेंट। और एक ऑर्डर आपने बुक किया तो साढ़े तीन रुपये ऐसे आपको मिलेगा। तो इस तरीके से आपको ये कमाई होगा। ये है वो वेबसाइट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, Indian post dot G O V dot in. यहाँ पर आप आएंगे तो पहले लिखा हुआ department of post, ministry of communication, government of India, Bharat सरकार का ये वेबसाइट है। यहीं से आपको वो चीज़ें जो भी मैंने आपको बताई है, यहीं से आपको सब कुछ, यहीं से आपको सारा जानकारी मिल जाएगा और यहीं से आपको अप्लाई भी करना है। कोई भी अगर इंडियन पोस्ट से स्पीड पोस्ट कर रहा है तो वो यहाँ से आकर ट्रैकिंग भी कर सकता है। तो आप अपने क्लाइंट को बता सकते हैं कि यहीं से आप ट्रैकिंग कर सकते हैं। बाद बाकी कैलकुलेशन आप कर सकते हैं पोस्टेज का, तो आपको यहाँ से समझ में आएगा कि कैसे कैसे कैलकुलेशन होता है। पोस्ट ऑफिस लोकेट भी होने लग जाएगा, आपका वाला भी लोकेट होने लग जाएगा। अब हम बात करते हैं फ्रेंचाइजी के लिए अप्लाई कैसे करें, how to apply. इसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना है इंडियन पोस्ट ऑफिस फ्रेंचाइजी। जैसे आप सर्च करेंगे तो सबसे पहले नंबर पे एक वेबसाइट आपको दिखेगी। ये आप देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, franchise scheme Indian post office dot G O V dot in. इसी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप आ जाएंगे, यही वाला वेबसाइट की मैं बात कर रहा था। यहाँ पर आप वो सब डिटेल पढ़ सकते हैं जो मैं अभी आपको बता रहा था, ठीक है। यहाँ पर आपको आने के बाद क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से एक पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस पेजेज में सारे डिटेल्स दिए गए हैं जो मैंने आपको बताए हैं। आपको करना क्या है कि यहाँ पर एक एप्लीकेशन दिया गया है, इस एप्लीकेशन को आपको भरना है। Application cum franchise outlet agreement form, ठीक है ना। यहाँ पे आपको भरना है, जैसे नाम हो गया, नेशनैलिटी हो गया, कितना एज है वो आप भरिए, ठीक है ना। तो पेंशन वगैरह आप लेते हैं, आप यानी एजेड लोग हैं तो वो आप लिखिए। प्रेजेंट एड्रेस क्या है, परमानेंट एड्रेस क्या है, कहाँ पे आपका बिजनेस रहेगा, प्रपोज टाइमिंग ऑफ बिजनेस क्या रहेगा, ये सारा डिटेल आपको भरने के बाद यहाँ पर आपको साइनिंग कर लेना है और सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट वाले जगह पे आपको साइनिंग कर लेना है। साइन करने के बाद नेक्स्ट एक और डॉक्यूमेंट आ रहा है, वो है मेमोरेंडम ऑफ अग्रीमेंट। इस पर भी आपको साइन कर लेना है और सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। इसमें आपको कुछ भी चेंजेस कुछ भी नहीं करना है, जो जैसा दिया गया है चुपचाप वैसे करते जाना है। ये सारा कुछ आपको पढ़ लेना है, इतना डिटेल में मैं नहीं बताने वाला हूँ, इसमें कुछ बताने लग वैसा बचा भी नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पढ़ने के बाद सब कुछ साइन वगैरह कर लेना है। और जो मैं आपको प्राइजिंग बता रहा था वो यहाँ पे भी लिखा हुआ है। रजिस्टर्ड आर्टिकल के लिए तीन रुपया, स्पीड पोस्ट के लिए पाँच रुपया आपको मिल जाएगा, है ना। सो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पे पढ़ लेनी है, समझ में आ जाएगा कि कितना आपका इनकम बनेगा। उसके बाद आपको ये फॉर्म भरना है, बहुत सारा फॉर्म है, वो सारा फॉर्म भरने के बाद डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट को आपको भेजना है। अगर इससे रिलेटेड आपको कुछ समझना है, परेशानी हो रही है, तो यहाँ पर एक नंबर दिया गया है, ये नंबर है टोल फ्री नंबर। आप इस नंबर पे आप बात करके आप पूरा डिटेल में समझ सकते हैं कैसे कैसे आपको काम करना है, ठीक है ना। अगर फिर भी आपको समस्या हो रही है तो आप बेसिक तो आप बेहतर है कि अपने लोकल कोई जो भी पोस्ट ऑफिस का होगा वहाँ पे आप जाके संपर्क कीजिएगा और वहाँ पे बताइएगा कि आपको ये वाला फॉर्म भर के मुझे डालना है, मुझे फ्रेंचाइजी लेना है। चूँकि पोस्ट ऑफिस का फ्रेंचाइजी पोस्ट ऑफिस के थ्रू ही आपको मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि जहाँ भी आप signature of postal agent in presence of issuing authority, ये सारा चीज़ आपको करना, तो ये सब कुछ यहीं पे होगा। लोकल जहाँ पे पोस्ट ऑफिस होगा वहाँ पर जाकर ही आपको ये सारा काम करना है।
तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.